जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the Krishna classes में। तो दोस्तों आज का पेपर सेट 22 जुलाई का रहने वाला है दोस्तों, 22 जुलाई का, ठीक है। और इवनिंग शिफ्ट का दो से चार, दो से चार टाइमिंग वाला ये पेपर सेट है। तो डिस्कस करेंगे दोस्तों ये वाला पेपर सेट। वह अभिक्रिया जिसमें एक प्रकार का परमाणु या परमाणुओं का समूह दूसरे का स्थान लेता है, अभिक्रिया कहलाती है प्रतिस्थापन। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, डिलीट क्वेश्चन पर हम ध्यान नहीं देंगे और आगे बढ़ेंगे। 100 मेगावाट की क्षमता वाला भारत का सबसे बड़ा प्लावी तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र डैश डैश में स्थापित किया जाएगा। आंसर है तेलंगाना। निम्नलिखित में से प्राथमिक उपभोक्ता कौन से है? आंसर है शाकाहारी। निम्नलिखित में से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है क्षार। कार्बन का ऑक्सीजन के साथ संयोजन होने पर निम्नलिखित में से किसका निर्माण होगा? Carbon dioxide. अगर दोस्तों आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है, आप चाहते हैं कि आपको ये वीडियोस कंटिन्यू मिलते रहे, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को शेयर करना ना भूले, क्योंकि दोस्तों इससे आपका मोटिवेशन हमें मिलता रहेगा और हमें लगेगा आपको इस जो प्रैक्टिस सेट है 18 प्रैक्टिस सेट वन दारोगा के, इसकी आपको ज़रूरत है, तो हम आपके लिए डालते रहेंगे। अगर दोस्तों रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिलता तो एक दो वीडियो के बाद शायद ये प्रैक्टिस सेट बंद हो सकते हैं। वायुमंडलीय ऑक्सीजन से ओजोन में परिवर्तन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विकिरण उत्तरदायी है? यूवी किरणें। परमाणु बम बनाने में किस प्रकार की नाभिक अभिक्रिया का प्रयोग किया जाता है? अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन। हाइड्रोजन परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन मौजूद है? एक। कोशिका चक्र में निम्नलिखित में से कौन सा चरण कोशिका द्रव्य विभाजन के साथ समाप्त होता है? एम फेज। किस पारिस्थितिकी तंत्र का कार्बनिक और अजैविक घटक निम्नलिखित में से कौन सा है? प्रोटीन। निम्नलिखित में से कौन सा जीव मल खाता है? शमल भृंग। वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? क्षोभ मंडल। निम्नलिखित में से कौन सा नियम केपलर द्वारा दिया गया है? क्षेत्रफलों का नियम। निम्नलिखित में से केपलर का क्षेत्रफल नियम कौन सा है? किसी भी ग्रह को सूर्य से मिलाने वाली रेखा समान समय अंतराल में समान क्षेत्रफलों का चक्कर लगाती है।
निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन रक्त में कैल्शियम आयन सांद्रता में वृद्धि करता है? परावटु हार्मोन, पैराथायरॉयड हार्मोन भी इसको बोलते हैं दोस्तों। रॉकेट नोदन की तकनीक में कौन सा वैज्ञानिक सिद्धांत शामिल है? न्यूटन के गति नियम। एक बार दोस्तों मैं आपको फिर बोलना चाहूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। NACO का पूर्ण रूप क्या है? National AIDS control organisation. Gypsum को 373 केल्विन पर उष्मित करने पर निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद बनता है? आंसर है दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस। सामग्रियों का पैकेजिंग करना तथा उसे अंतःकोशिकीय लक्ष्यों तक पहुंचाने का कार्य निम्नलिखित में से कौन सा अंग करता है? गोल्जी उपकरण। CaOCl2 का सामान्य नाम क्या है? Bleaching powder. Na2CO3 का सामान्य नाम क्या है? धावन सोडा। यदि एक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास या कमी होता है तो उसे कहा जाता है, उसे कहा जाता है अपचयित। ये देखिए दोस्तों लगातार तीन चार क्वेश्चन डिलीट किए गए हैं। अवर कॉमन फ्यूचर रिपोर्ट को सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? ब्रेटलैंड रिपोर्ट। किसी वस्तु और दर्पण में उसके प्रतिबिंब के बीच भुजाओं की विनिमयता की परिघटना को क्या कहते हैं? पार्श्व व्युत्क्रमण। निम्नलिखित में से कौन सा पद धनावेशित आयन को निरूपित करता है? धनायन। भारत में उगाई जाने वाली एकमात्र ट्रांसजेनिक फसल कौन सी है? आंसर है दोस्तों कपास। एशियाई हाथी का अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ वर्गीकरण क्या है? लुप्त प्राय।
केगा नाभिकीय न्यूक्लियर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक। किसी माध्यम में से ध्वनि द्वारा यात्रा करते समय निर्मित दाब माध्यम के घनत्व के अनुक्रमानुपाती होता है। प्रदूषकों के संदर्भ में आर एस पी एम का पूर्ण रूप रेसिप्रेबल सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर है। आवर्त सारणी में कितने समूह होते हैं? आंसर है अठारह। उस विमान का अभिकेंद्री त्वरण कितना होगा जो 900 किलोमीटर पर आवर की स्थिर चाल के साथ एक किलोमीटर त्रिज्या का क्षैतिज लूप निष्पादित करता है? आंसर दोस्तों इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। आंसर है इसका बी बासठ दशमलव पाँच मीटर सेकंड स्क्वायर। एक क्षेत्र से प्रति इकाई समय में गुजरने वाले शुद्ध आवेशों को डैश डैश विद्युत धारा कहा जाता है। तांबे के निष्कर्षण में प्रगलन प्रक्रम के दौरान बनने वाले धातुमल की रासायनिक संरचना F E S I O three है। इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये वाला, आप देख सकते हैं कुछ क्वेश्चंस इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आने वाली परीक्षा में भी आपके सामने देखने को मिल सकते हैं। अगर ये क्वेश्चन नहीं रहेंगे तो दोस्तों इसके आसपास घूमकर क्वेश्चन आ सकता है। इससे आपको ध्यान देना है आपको कौन सी जगह में ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है और कौन सी जगह पे आपको लाइटली पढ़ना है। ऑप्टिकल फाइबर प्रकाशिक तंतु की तकनीक में कौन सा वैज्ञानिक सिद्धांत शामिल है? आंसर है दोस्तों प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ऐसा भी हो सकता है इन 1800 क्वेश्चन में से क्या पता 100 क्वेश्चंस इस बार uksssc फिर से एग्जाम में डाल दे, 100 नहीं तो क्या पता 50 क्वेश्चन डाल दे, जिससे कि जो पिछले जो स्टूडेंट्स है जिन्होंने क्वालिफाई किया है उनको भी हेल्प रहेगा, क्योंकि उन्होंने इनको इनमें मोस्टली क्वेश्चंस के आंसर दिए थे।
एक अश्वशक्ति हॉर्स पावर 746 वाट के बराबर होता है। तो इसलिए दोस्तों ये आपके लिए और ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है कि आप इन 1800 क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ सके। 1800 में से दोस्तों कुछ क्वेश्चंस डिलीट हुए थे, तो मुझे लगता है 1500 के आसपास ये क्वेश्चन है जिन्हें आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए। जहां तक मेरा अपना ओपिनियन है, 1500 में से 50 क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना बन सकती है। श्वेत प्रकाश की किरण के कई अलग-अलग घटक रंगों में विभाजित होने की परिघटना को क्या कहते हैं? आंसर है प्रकीर्णन। निम्नलिखित में से किस फाइलम जाति संघ में जलवाहिका तंत्र वाले जीव शामिल है? इकाइनोडर्म्स। कार्बन डाइऑक्साइड स्थिरीकरण के लिए निम्नलिखित में से सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? शैवाल। अगर दोस्तों आपको 1500 में से 50 क्वेश्चन मिल रहे हैं तो इससे ज़्यादा फायदे वाला सौदा कुछ नहीं हो सकता आपके लिए, क्योंकि दोस्तों आपको ऐसे वह 1500 क्वेश्चन भी पढ़ने ही होते हैं लगभग लगभग, जिनका कोई कंफर्म नहीं है, शायद ही उसमें से 5 क्वेश्चन पेपर में आए। लेकिन अगर इस 1500 क्वेश्चन को आप पढ़ते हैं, मैं डेफिनेटली बोल रहा हूँ आपके पास लगभग लगभग 50 क्वेश्चन इन्हीं ही 1500 क्वेश्चंस में से या फिर इनके आसपास हल्का सा थोड़ा सा ऊपर नीचे घुमाकर दिया जा सकता है। इसलिए दोस्तों इन क्वेश्चंस को जरूर पढ़ें। अभी के लिए इतना ही। चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और कमेंट में कंटिन्यू लिखें, जिससे कि मुझे लगेगा कि आपको इन क्वेश्चंस की ज़रूरत है। बाकी आज के लिए इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।